नमश्कार दोस्तों, दोस्तों आज इस वीडियो में हमारी टीम ने आपके लिए रेडी किया है 100 प्लस बैक्राउंस बारा ठारा के और जिसको आप असानी से यूज कर सकते हैं अगर आप बिल्कुल बिगनर्स है तो भी आप आराम से इसका यूज कर सकेंगी तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम देखते हैं कि कैसे इंका यूज करना है आपने क्या अइक जैसे यह मैंने फोटो जैसे ओपन किये तीन फोटो मैंने ओपन कर लिए हम मुझे पता है कि इसमें एक स्टेंडिंग है और दो फ्लैट फोटो है कंट्रोल टैब से मैं आगे पिछे पर की फोटो को देख रहा हूँ तो आपको क्या यहां से बैक्रोंड ओपन करने है यह देखे यहां से आपको कोई व्या बैक्रोंड ओपन कर लिए जैसे मेने यह बैक्राउंट आपको अच्छी लगी मुझे है धिया अब आपको ग्या करना है कि giàस्ट इसका साइज च लेना काले आल यू से इमेज में जाकर पी जाकर साइज से मैंने इसका साइज चैक कर लिया ज़स्ट आपको पहने एल 예वन इलेक्ट करने इस लेक्ट करने यह वाद उसका आपको गया करना है कंट्रोल टैब दवा दरेंगे और जो स्टैंड इस फोटो ए उसको qtl a qtl x करके और यहां से नौ कर दीजिए, ठीक है, इसको बंद कर दीजिए और फोटो पे जाएए, इसको स्लेक्ट कीजिए, और मैजिक टूल से एरिया स्लेक्ट करके, कंट्रोल शिफ्ट वी दवा दीजिए, ओके, और इस तरीके से ये फोटो लग जाएगी, बहुत ही एजी है रहे है आपको ये बैक्रण्ड से सभी काम आएंगे, इसको मैंने स्लेक्ट किया है, एप 6 पर मैंने इसको शॉटकट बना रहा है, और जास्ट वा इसको स्लेक्ट करूंगा, यहां से इसको कंट्रोल शिफ्ट वी के दोवारा पेस्ट कर देगे, ठीक है, हम दोस्तों कंट्रोल वी से पेस्ट करेंगे, तो यह फोटो बार आ जाएगी, कंट्रोल शिफ्ट वी का प्रियोक करना है, यह शॉटकट दोसको अगर आपने सिखने है, तो मैंने यह इसका जो वीडियो है, वो डिस्क्रिप्शन में भी लिखते दिया, और उपर आई बटन पर भी इसका लिंक दे कर दे दिये, ठीक है, यह 100 प्लस बैक्रण्ड है, यह देखी, सभी बैक्रण्स है, कई बैक्रण्स इसमें ऐसे हैं कि जो एक पटन पर भी काम करते है, वो मैं दोस्तों अगर आप ट्रिक्मेंट दरेंगे, तो आपको सिखा दूँगा कि इस तरीकी से काम करते है, यह देख कर रखें, तो इस बैक्रण्स को मैंने जैसे फोकन किया, ठीक है, अब मुझे दोस्तों यहां मैंने इसका 508 शॉटकट रखा है, तो यह एक्शन पर जाके, और यह आपका इस तरीके से दिखता है, तो आप इसको इस तरीके से बटन मूड पर कर लेना, ठीक है, और 508 इसको आपके लिए काम कर रही है, यह जल्दी आपको हमारी टीम के दोरा प्रवाइड करवा दिये जाएंगे, अगर आप ट्रिटमेंट इसमें कमेंट करेंगे, तो मैं आपको यह बना के भी दिखा देंगे, कि कैसे हम इनको यूज करते हैं, कैसे बनाते हैं, तो चलिए दोस्तों, इसको आप चेक कर लीजिए, यह बैकरण्स देख लीजिए, किस तरीके से, बहुत ही अच्छे बैकरण्स आपके काम आने वाले है, इसका पासवर्ड दोस्तों, मैं थोड़ी देर बाद में आपको बता दूँगा, यह क्या है इसका पासवर्ड, जिससे बादरी आपको, इसमें तीन फोल्ट आपके अच्छे तरीके से नज सके हैं, ठीक है, तो मैं यह फोल्टो जैसे ओपन दरता हूँ, यह बैकरण्स ओपन दर लिया, सबसे बैने स्टेंदिंग फोल्टो है, इतर वाले फेस वाली थी, इमेज में जाके और रोटेट पे जाके और 90 डिग्री पे इसको कंट्रोल ए, कंट्रोल एक्स करते हैं, ठीक है, आई ए नाइन इसका शॉटकट होता है, फोल्टो को सेधी करने के लिए, इसको सलेट कीज लिए मैजिक टूल, यह देखें, यह मैजिक टूल मेंने स्लेक्ट किया हो है, कंट्रोल दबाएंगे तो यह अट्रोडिक मववच टूलबन जाता है, और इसको सलेट कीजे, मैजिक टूल से एफ सिक्स दबाईए, एफ सिक्स दोस्तों मेंने शॉटकट मना रखा है, जिसक इसको मौफर दीजे, इस तरीके से भी आप photos लगा सकते हैं, बहुत ही दोस्तों, easy way में आप wedding alum design कर सकेंगे, जो बिलकुल freshness है, जिननों के वल basic ही सिखा हुआ है, वो भी आराम से design कर सकेंगे, आप चाहिए तो इस photo को effect दे सकते हैं, effects वरी class भी आप उसमें मैंने बताया और switches पर जाया के, और just आप इसको select कीजिए, आई image adjustment और gradient map, आई एजी इसका shortcut है, और just आप इसको poke कर दीजिए, ठीक है, तो इस तरीके से ये सभी वैकरंट्स काम करेंगे, आप चाहे तो इन पर changing करना जाए तो कुछ कर सकते हैं, जैसे मैंने select में जाके load selection से, इस पे फ्र edit में stock दे रहा, alt e as इसका shortcut होता है, और यहां से white color स्यूज किया, और twin का tinder stock दा दिया, इस तरीके से भी आप select में जाके load selection, alt s o इसका shortcut है, और edit में जाके, और stock, ओके, इस तरीके से दोस्तों आपको ये सभी वैकरंट्स का use करना है, एक और इसमें मैंने नाया होए, देखिए, कि आपका ये number wise ये आएगी, वैसे single photo लगानी है, तो इसमें आ जाएगी, और इसके बाद में 2 plus 1, इसमें आप और चीज कर सकते हैं, जैसे कि मैंने ये photo आपन की, ये background जैसे मैंने open करनी है, ये वाली background जैसे मैंने आपन की इतन इसमें आप दो फोटो भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि मेरे पास ये दो फोटो है, तो इसको मैं यहान लगा के, control A, control X किया, और photo पे control tab से के, control tab दबात पर दोस्तों मैं photo आपे पीछे करता हूँ, और control T से पर दोस्तों मैंने इसको पेश्ट कर दिया, ये दिखे, control tab दबाते हैं, तो फोटो पे, control A, control X किया, और control W से पर दोस्तों मैंने इसको पेश्ट कर दिया, ठीक है, इतना काम करने वाद यहाँ दोस्तों आप एक content यूज कर सकते हैं, otherwise आप एक natural photo भी लगा सकते हैं तो जो आपको अच्छा नवे, वो आप कर सकते हैं, जैसे कि मैरे ये फोटो यहाँ, चूज करने हैं, तो control ये control X किया, जो फोटो आप पूर natural लगती है, फंक्शन में उसको थोड़ा साप ध्यान रखे देजिए कि इसको अलग से निकाल दीजिए, उस पे effects बहुत इस पे जाके, लेयर में जाके और duplicate layer, आल्ट L D इसका shortcut होता है, duplicate layer बन चुकिया, फोटो भी यह देखिए, और इस पे selection, load selection और ok कीजिए, और alt backspace लवाएंगे, तो ये वाला जो उपरवन कन रहा है, वो फिन हो जाएगा, ठीक है, लेयर पे जाएगे और इसको आप इस तरी तो आप वो भी कर सकते है, ठीक है, तो नुझे यह अच्छा लगा, और जस्ट आप इसको save कर दीजिए, तो इस तरीक्य से आपको दोस्तों अपने mind से देखना है कैसे इन backgrounds को आपने यूज करने है, बहुत ही अच्छे तरीक्य से आपकी जो 12-36 scanner लगेगी, बहुत ही आएगा कम करने में, आप कोई इसमें परिशानी होती प्रॉब्लम होती है, तो मुझे comment box में लिखिएगा, हमारी टीम उसका solution जरूर देगी आपको, आप चाहते कि हमारी टीम आपके लिए कोई वीडियो बनाए तो वो भी आप लिख सकते है, आज के लिए तने दोस्तों वीडियो च्छा लगा तो लाइक कीजेगा, चैनल प्रवैली गारा तो जरूर सब्सक्राइग बर देजेगा, थेंक यू, थेंक यू for watch me